खबर रुद्रप्रयाग जनपद से है, जहां केदारनाथ धाम के पैदल यात्रा करने वाले भक्तों के लिए 25 दिनों के बाद एक राहत भरी खबर सामने आई है। आपको बता दें कि 31 जुलाई की रात केदारनाथ पैदल यात्रा मार्ग पर आई त्रासदी के कारण रास्ते जगह जगह पर ध्वस्त हो गए थे, जिसके चलते मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की निगरानी और डीएम सौरभ गहरवार के नेतृत्व में लगातार रेस्क्यू अभियान चलाया गया, जिसमें कई श्रद्धालुओं और स्थानीय जनता को हेली सेवा के माध्यम से सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया गया था। वहीं जिला आपदा प्रबंधन अधिकारी नंदन सिंह रजवार ने बताया कि आपदा के कारण पैदल यात्रा मार्ग 29 जगहों पर क्षतिग्रस्त हो गया था। जिलाधिकारी के निर्देशन एवं निगरानी में मार्ग को ठीक करने का कार्य तेजी से चल रहा है। साथ ही केदारनाथ पैदल मार्ग पर मजदूरों की कड़ी मेहनत के चलते पैदल मार्ग पर घोड़े और खच्चरों की आवाजाही भी शुरू हो गई है। इसके अलावा सोनप्रयाग से गौरीकुंड राजमार्ग को भी दुरुस्त करने का काम तेजी से चल रहा है, जहां जल्द ही वाहनों की आवाजाही भी शुरू की जाएगी। रुद्रप्रयाग से सत्यपाल नेगी की रिपोर्ट।
इकतीस जुलाई को केदारनाथ यात्रा मार्ग में अत्यधिक बारिश के कारण कई जगह क्षतिग्रस्त हो गया था, जिसमें कि जिलाधिकारी महोदय के निर्देश में रात दिन कार्य करते हुए 25 दिन के अंदर खच्चरों की आवाजाही हेतु आज खोल दिया गया है, जिसमें कि खाद्य सामग्री को ही अभी तक पहुँचाया गया है।